हेलो, अगर आपको भी एडमिशन लेना है वेटनरी के इस फील्ड में, वेटनरी डिप्लोमा में, तो आप कैसे ले सकते हैं? उसके लिए कुछ एग्ज़ाम्स होती है, तो उस एग्ज़ाम्स को आपको क्रैक करना पड़ता है, तभी आप उसमें एडमिशन ले सकते हैं वेटनरी डिप्लोमा के कोर्स में। तो आपको एक बार मैं एक लिस्ट बताता हूँ। मैंने लिस्ट बनाई है कुछ एग्ज़ाम्स की, जो कि आपको बताएगी कि एक्चुअली में कौन सी एग्ज़ाम्स होती है जो कि आपको देना चाहिए अगर आप वेटनरी डिप्लोमा में एडमिशन लेना चाहते हैं। तो इस वीडियो में हम बात करेंगे कुछ कॉलेजेस के बारे में भी, कुछ इंडिया में जो टॉप कॉलेज है जहाँ से अगर आप डिप्लोमा करेंगे तो आपका जो पैकेज है बहुत अच्छा लग सकता है और आपका जो प्लेसमेंट है वो भी बहुत अच्छा लगेगा और आपको अच्छे खासे पैसे मिल सकते हैं, अच्छी खासी सैलरी मिलेगी। तो ऐसे कौन से कॉलेजेस है और ऐसी ये कौन सी एग्जाम्स है जिसको दे करके आप वेटनरी डिप्लोमा में एडमिशन ले सकते हैं, तो यही मैं आपको बताने वाला हूँ। तो देखो, यहाँ पर मैंने एक लिस्ट बनाई है आप सभी लोग के लिए। ये जो कॉलेजेस है यहाँ के बेस्ट कॉलेज है अपने इंडिया के। बेसिकली ये यूनिवर्सिटी है, कॉलेज नहीं है। इनके अंदर काफ़ी सारे कॉलेजेस आते हैं। तो ये जैसे आपको क्या करना है, अब अब अगर आपको पता करना है कि कौन सी एग्ज़ाम कहाँ पर होती है, तो जैसे कि N D R I, National Dairy Research Institute Karnal, Kamlendu University Gandhinagar, Nanaji Deshmukh University Jabalpur, Shri Venkateshwar University Tirupati. तो ये क्या है, अलग अलग यूनिवर्सिटी है जहाँ पर डिप्लोमा का कोर्स होता है। यहाँ पर इसकी फ़ीस भी लिखी हुई है कि कितनी आपकी साल भर की कितनी फ़ीस लगेगी, तो ये भी यहाँ पर लिखा हुआ है। अब आप बोलेंगे कि सर एग्ज़ाम कौन सी होती है उसका नाम बताओ आप, आप ये तो कॉलेज का नाम बता रहे हो, एग्ज़ाम एग्ज़ाम कौन सी होगी ये बताओ। तो आपको क्या करना है, जैसे अगर आप मान लीजिए कि आप जबलपुर से बिलोंग करते हैं, ठीक है, या फिर आप मध्य प्रदेश से बिलोंग करते हैं, तो आप क्या चाहेंगे कि आपके आसपास ही आपको कॉलेज मिल जाए डिप्लोमा करने के लिए। तो आपको इस लिस्ट में से देखना है आपके पास में कॉलेज कौन सा है, ठीक है। अब जैसे मैं जबलपुर की बात करता हूँ, तो जबलपुर में आप कैसे एडमिशन लेंगे? Nanaji Deshmukh veterinary science university में डिप्लोमा होता है। तो आपको क्या करना है कि इसका नाम आपको सिंपली गूगल पर सर्च करना है, Nanaji Deshmukh veterinary science university Jabalpur, इसको मैं गूगल सर्च करूँगा, ठीक है। आपके सामने मैं करके दिखा रहा हूँ ये। तो आप जैसे ही गूगल सर्च करेंगे तो आपको यहाँ पर इस तरीके से ये रिजल्ट दिखेगा। इसमें आप यहाँ पर आएंगे तो आपको नीचे एडमिशन करके दिखेगा, एडमिशन करके दिखेगा। ऐसे ही आप किसी भी कॉलेज का नाम सर्च करेंगे तो उसमें आपको एडमिशन करके एक अलग से दिखता है। तो आप इस पर क्लिक करेंगे एडमिशन पे। अब यहाँ पर पूरी लिस्ट खुल जाएगी कि अलग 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 जो कोर्सेज यहाँ पर हो रहे हैं उसमें एडमिशन कैसे दिया जा रहा है। Animal husbandry dairy technology diploma entrance test, तो आपको यहाँ पर दिख रहा है कि ये जो एंट्रेंस टेस्ट है इसके थ्रू यहाँ पर एडमिशन होगा। अब अगर मैं इसमें और क्लिक करता हूँ तो यहाँ पर मुझे पूरी डिटेल मिल जाएगी कि कैसे यहाँ पर एडमिशन हो रहा है। अब मैं आपको एक और बात बताता हूँ। देखो, ये तो हमने जबलपुर की बात करी, इसके अलावा ये गांधीनगर का कॉलेज है, कमलेंदु कॉलेज है, तो इसमें कैसे एडमिशन होगा? तो आपको क्या करना है, आप सिंपली आपको जाकर के गूगल पर सर्च करना है कमलेंदु यूनिवर्सिटी। जैसे कि आपने देखा कि ये जो कमलेंदु यूनिवर्सिटी है यहाँ पर आपको एडमिशन लेना है, तो आपको क्या करना है, सिंपली गूगल पर जाना है और वहाँ पर आपको कमलेंदु यूनिवर्सिटी सर्च करना है, उसमें एडमिशन लिखना है डिप्लोमा एडमिशन। तो आपको इस तरीके से ये पेज खुल जाएगा। अब आपको यहाँ पर सर्च करना है एडमिशन कहाँ पर लिखा हुआ है। अब आप देखेंगे यहाँ पर information related to Kamlendu university admission, आपको यहाँ पर क्लिक करना है।
जैसे ही आप क्लिक करोगे तो इस तरीके से पेज खुल जाएगा और यहाँ पर आपको जस्ट इंग्लिश में इसको देखना है और यहाँ पर आपको सर्च करना है डिप्लोमा कहाँ पर लिखा हुआ है। ये रहा डिप्लोमा लिखा हुआ है, डिप्लोमा इन एनिमल हस्बेंड्री। तो यहाँ पर आपको सिंपली क्लिक कर देना है और इस तरीके से आपका पूरा पेज खुल जाएगा। तो ऐसे ही आप जो है ये पहला मेथड हुआ जिसमें कि आपको थोड़ा सर्च करना पड़ेगा नेट पर जा करके। दूसरा मेथड भी आपको बता देता हूँ मैं, एक बार मैं आपको पहले सारे नाम बता देता हूँ कौन कौन से आपकी यूनिवर्सिटी है जो इंडिया में अभी डिप्लोमा कोर्स करा रही है। तो Kamalendu university Gandhinagar, Nanaji Deshmukh university Jabalpur, Shri Venkateshwar university Tirupati, Rajasthan university Bikaner, Karnataka university Bidar, MFJ college Jaipur और तंतिया यूनिवर्सिटी श्री गंगानगर। तो ये जो है यूनिवर्सिटी जो आपका डिप्लोमा कोर्स करा रही है अभी इंडिया में, तो आपको इतना तो पता होना चाहिए, ठीक है। ये पहली मेथड है। दूसरी मेथड क्या होती है? दूसरी मेथड बहुत ही सिंपल है। दूसरी मेथड में आपको क्या करना है, बेसिकली आपके आसपास जितने भी डिप्लोमा कॉलेजेस है आपको उनके पास उन उन तक जाना है। जो कॉलेजेस है वहाँ पर आप जाइए, एक बार उनसे पूछिए कि यहाँ पर एडमिशन कैसे होता है। अगर आप फिजिकली जा नहीं सकते, अगर आपको जाने में दिक्कत है तो आप बिल्कुल फेसबुक या इंस्टाग्राम का उपयोग करिए। आपके आसपास के जो भी वेटनरी डॉक्टर है, जो भी एनिमल डॉक्टर है, उनसे पूछिए कि आप सर आपके ये जो आपका स्टेट है यहाँ पर कैसे एडमिशन होता है, क्योंकि आपका जो स्टेट है वहाँ पर हो सकता है कि एडमिशन प्रोसेस टोटली डिफरेंट हो। तो इसलिए आपको ये जानने की ज़रूरत है कि आपके स्टेट में कैसे एडमिशन होता है। काफ़ी सारे स्टेट में मैंने देखा है कि ट्वेल्थ के मार्क्स पर भी एडमिशन होता है। काफ़ी सारे स्टेट में मैंने देखा है कि जो एक अलग से एंट्रेंस एग्जाम होती है उसके बेसिस पर एडमिशन होता है। तो आपको डिसाइड करना है कि आपके स्टेट में कैसे एडमिशन होता है। जो मेजर नाम है जितने भी यूनिवर्सिटी के होते हैं वो तो मैंने आपको बता ही दिया, यहाँ पर लिखे हुए हैं। बट इसके अलावा आपके जो स्टेट है वहाँ पर जो कॉलेज है उसमें कैसे एडमिशन होता है ये आप कैसे पता करेंगे? ये आपको वही बता सकता है जो उस कॉलेज में पढ़ चुका है। तो वो जो वेटनरी डॉक्टर है आपके पास में, उनसे पूछिए आपकी डिप्लोमा अगर मुझे करना है तो मेरे लिए सबसे बेस्ट स्टेप क्या होगी, बेस्ट एग्ज़ाम आप कौन सी दे सकते हैं और उसकी प्रिपरेशन मैं कहाँ से करूँ, कौन सी कोचिंग लगाऊँ। तो इसके लिए आपको ट्वेल्थ में बायोलॉजी चाहिए होता है। जनरली डिप्लोमा करने के लिए ट्वेल्थ में बायोलॉजी मांगते हैं, तो आपको ट्वेल्थ में बायोलॉजी और सिक्सटी परसेंट आपके मिनिमम होने चाहिए। खैर वो कैटेगरी पे भी डिपेंड करता है, अगर आपकी S C S T category है तो थोड़ा सा आपको कम परसेंटेज पे भी एडमिशन मिल जाएगा, बट अगर आपका जनरल कैटेगरी है तो आपको एटलीस्ट फिफ्टी सिक्सटी परसेंट तो होना ही चाहिए। तो आपको ये बेसिक डिटेल आपको मैंने बता दी है और कैसे एडमिशन होगा उसकी पूरी लिस्ट मैंने यहाँ पर दे दी है आपको। ये जो यूनिवर्सिटीज़ के मैंने नाम बताया आपको, इसमें आप, आपको थोड़ा गूगल सर्च करना है इनका नाम और उसमें एडमिशन की प्रोसेस आपको जाननी है। तो इस तरीके से मैंने आपको बता दिया है। अगर आपको कोई भी डाउट हो कि सर मेरा जो स्टेट है वहाँ पर कैसे एडमिशन लेना है, तो अगर आप बोलेंगे, अगर कमेंट में बोलेंगे तो मैं बिल्कुल उसका एक अलग से वीडियो बना दूंगा कि अपने जो इंडिया के जितने भी स्टेट है वहाँ पर कौन सी एग्ज़ाम होती है, उसकी अलग से मैं अलग से लिस्ट बना दूंगा। बट अगर मुझे कमेंट्स ही नहीं आएंगे तो फिर मुझे लगेगा कि ठीक है लोगों को इंटरेस्ट नहीं है ये जानने में, तो फिर मैं भी उस पर वीडियो नहीं बनाऊंगा।
तो अगर आप चाहते हैं कि मैं अलग से वीडियो बनाऊं कि आपके स्टेट में कौन सा एग्जाम होता है, सो यू कैन कमेंट कि भैया मेरा ये स्टेट है और उसमें कौन सा एग्जाम होता है आप बता दीजिए, तो I will make a video on that. Thank you so much for watching the video. और मैं डिप्लोमा पर काफ़ी सारे अलग-अलग कंटेंट बनाते रहता हूँ। आप लोग सभी लोग मेरे चैनल को एक बार देखेंगे तो आपको डिप्लोमा का बहुत सारा कंटेंट दिखेगा कि डिप्लोमा की सैलरी कितनी है, डिप्लोमा को जॉब कैसे लगती है, डिप्लोमा करने के बाद आपका क्या-क्या स्कोप है, आपको आप कैसे विदेश में जाकर के प्रैक्टिस कर सकते हैं और आपको कितना सैलरी मिलता है, बेसिक सैलरी कितना होता है, गवर्नमेंट जॉब कैसे लगेगी, ये सारे डाउट्स मैंने आपको क्लियर कर रखे हैं। मेरे चैनल पर अगर आप जाएंगे तो आपको पूरा कंटेंट मिलेगा, वो भी फ्री में। Thank you so much for watching the video.